Cross cultural psychology, disentangling religion and culture. चीज़ें उलझी होती हैं ना तो तभी उन्हें सुलझाया जाता है। रिलीजन और कल्चर आपस में इस तरह मिक्स्ड हैं कि उन्हें अलग अलग करना एक तवज्जो और काफ़ी नज़रियाती पढ़ाई मांगता है। एक तरह से आपको उसकी थ्योरीज पढ़नी पड़ती हैं। रिलीजन को किस तरह स्टडी किया गया है, इसका एक तो सोशियोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजिकल अप्रोचेस हैं, यानी जिसमें सिर्फ सोसाइटी में रिलीजन जो है वो कैसे वजूद में आया और वो क्या करता है, उसमें कोई फेथ या वही या रिलीजन जो है वो इंसान से बालातर कहीं जगह से आता है, ये बात नहीं होती। वो सिर्फ एक कल्चरल और सोसाइटी के फिनोमेना के तौर पे देखा जाता है। एंथ्रोपोलॉजिकल यानी इंसान की तारीख, कब आया दुनिया में, कैसे उसकी वजूद बदला या उसकी हुलिया बदला या क्या, तो ये एक अप्रोच है। दूसरी अप्रोच है ट्रेडिशनल। हम पहले पढ़ चुके हैं कि वर्ल्ड मेजर रिलीजन्स में खुदा का क्या तसव्वुर है। अब मैं जब वर्ल्ड ट्रेडिशंस कहती हूँ तो हम सिर्फ मॉडर्न सोसाइटी और पिछले 500 साल को नहीं देखते, ये जो हज़ारों सालों की इंसान की तारीख़ है उसमें इंसान कुछ और सोचता था। और जब से इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, साइंस एंड टेक्नोलॉजी को हमने सबसे बड़ा चीज़ों का समझाने वाला और सबसे बड़ा नज़रिया समझ लिया जिसमें हर चीज़ का जवाब है, तो अप्रोच बदल गई। ठीक, तो Cross Cultural Psychology ऑल्दो एक साइंस है, लेकिन उसने कल्चर को देखना है, और जब कल्चर को देखना है तो कल्चर में चीज़ों को कैसे समझा जाता था या समझा जाता है, दोनों बातों को देखना है। तो हिस्टोरिकली जो अप्रोच थी उसको हम ट्रेडिशनल अप्रोच कहते हैं। ये जो साइन आप देख रहे हैं बेसिकली तो पीस का साइन है, लेकिन इसके अंदर जो छोटे छोटे सिंबल हैं वो मुख्तलिफ मज़ाहिब के हैं। वो पुराने मज़ाहिब भी हैं, वो नए मज़ाहिब भी हैं, उसमें हज़रत इब्राहीम से जितने मज़ाहिब चले वो भी हैं, और ये सिंबल्स हैं, सितारा है या झंडा है या तलंगा है, जो भी। रिलीजन और कल्चर का फिर क्या रिश्ता है, पहले रिलीजन को डिफ़ाइन कर लें। मॉडर्न यानी एक साइंस दान जो है वो ये कह रहे हैं कि रिलीजन में ये कैपेसिटी है कि वो इंडिविजुअल या ग्रुप को एक सोर्स प्रोवाइड करता है, जनरल येट डिस्टिंक्टिव, यानी वो अमूमी भी है लेकिन वो ख़ास भी है। दुनिया क्या है उसके बारे में नज़रिए की, मैं क्या हूँ और मेरे और दुनिया में क्या रिश्ता है। तो रिलीजन ये एक फ्रेमवर्क जो है वो प्रोवाइड करता है, उसको ये नज़रिया देता है, ये कंसेप्शन देता है। ट्रेडिशनल अप्रोच में हम ये कहते हैं कि रिलीजन एक बिलीफ सिस्टम है रियलिटी के बारे में, ये हम पढ़ चुके हैं, हकीकत या ज़िंदगी के बारे में, सोशल डोमेन के बारे में, और इस ज़िंदगी के बाद जो ज़िंदगी है उसके बारे में। कोई रिलीजन ऐसा नहीं है जो ज़िंदगी को यहीं पे ख़त्म समझता हो। इसका मतलब है कि तमाम मज़ाहिब एक तरफ और मॉडर्न साइंस जो है वो दूसरी तरफ। और मॉडर्न साइंस ये नहीं कहती कि मौत के बाद क्या होना है, वो कहती है हमें नहीं पता, तो इसको यहीं रहने दें। जबकि रिलीजन ये कहता है कि हम आप बताते हैं आपको कि इसके बाद एक ज़िंदगी है और उस ज़िंदगी के लिए इस ज़िंदगी में क्या करना है। ठीक हो गया। ज़िंदगी के बाद जो होना है उसकी गाइडलाइंस भी मज़हब में है, कानून भी है कि हमने कंडक्ट कैसे करना है, हमने अपने किन असूलों पे ज़िंदगी गुजारनी है, मुआशरे के मामलात में हमने इबादत कैसे करनी है। तो ये सब वो जो बिलीफ सिस्टम है वो कायनात, कायनात का बनाने वाला, इंसान का वजूद, इंसान के इर्द गिर्द जो एनवायरनमेंट है उसका वजूद, दूसरे इंसानों से ताल्लुकात और उससे राब्ता जिसने हमें बनाया है ताकि हम दूसरी दुनिया में कामयाबी से जाएं, ये तमाम रिलीजन के अंदर इस सिस्टम में होते हैं। रिलीजन के बारे में फ्रिटजोफ चुहा ने अपनी किताब अंडरस्टैंडिंग इस्लाम में लिखा है, religion is a meeting point between man and God. Primordial religion कहती हैं वो ओरिजिनल रिलीजन जो इंसानियत के दुनिया में आने से भी पहले था और हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा। रिलीजन ऑफ नेचर था वो, वो एक फितरी दीन था। कल्चर जो है वो इस्टेब्लिश नॉर्म्स हैं, ये डेफिनेशंस हम शुरू में भी कर चुके हैं। रसूम और रिवाज, मटीरियल ऑब्जेक्ट्स, जैसे अजरक है वो कल्चर का हिस्सा है, किसी और जगह कुछ और होगा अफ्रीका में। रहन सहन, फर्नीचर, मकान किस तरह के हैं, ज़बान, खाने, ये सब चीज़ें जो हैं ये हमारा मटीरियल कल्चर होती हैं और इसके पीछे कुछ रसूम और रिवाज होते हैं, कुछ तरीके होते हैं और ये ग्रुप ऑफ पीपल जो है वो आपस में शेयर करते हैं, तो इसको कल्चर कहते हैं। अब कल्चर जो है वो रिलीजन से इन्फ्लुएंस होता है और कल्चर जो है वो जिस तरह से हम अपने दीन का इजहार करते हैं उसको भी असरअंदाज होता है उस पर। ये सोशल साइंसेस की अप्रोच है। जबकि ट्रेडिशनल अप्रोच ये है कि दीन कल्चर से बड़ा है, ये ट्रेडिशनल पर्सपेक्टिव है। दीन एक बड़ी चीज़ है और कल्चर सोसाइटीज़ के अंदर जैसे मुख्तलिफ़ किस्म के फूल, मुख्तलिफ़ किस्म के रंग और मुख्तलिफ़ किस्म के परिंदे और मौसम हैं, इसी तरह इंसान मुख्तलिफ हैं और उन्होंने अपने कल्चर से अपने एक्सप्रेशन रंगा रंग बना लिए। दीन इन सब से बड़ा है। तो ये ट्रेडिशनल अप्रोच है। एग्जाम्पल्स अलग अलग करने की, फेस्टिवल्स हैं, त्यौहार हैं, खाना है, सोशल रिचुअल्स हैं जो रिलीजियस भी होते हैं। मसलन ईद एक सोशल रिचुअल भी है लेकिन वो एक मजहबी रिचुअल भी है। क्रिसमस एक कल्चरल रिचुअल भी है लेकिन एक वो रिलीजियस फरीज़ा भी है। अब सवाल उसके पीछे एक रिलीजियस हिस्ट्री है कि क्रिसमस इस ख़ास दिन पे क्यों होता है, दिवाली कब होती है, चाइनीज़ न्यू ईयर जो है, ये सब के पीछे एक रिलीजियस हिस्ट्री है, लेकिन कई दफ़ा वो सिर्फ कल्चर बन के रह जाते हैं।
ठीक है। अब शादी में एक बड़ी दिलचस्प बात है, निकाह इस्लामिकली शादी है, लेकिन कल्चर ही कहता है कि निकाह के साथ रुखसती के बगैर शादी मुकम्मल नहीं होती। हालांकि दीन ने आपके लिए निकाह के साथ मुकम्मल कर दिया आपके दो लोगों की इज़दवाजी रिश्ते को। अब ये कल्चरल चीज़ है कि जी वो निकल के अपने घर से जाएं, जब जिसकी रिवायत रियासत मदीना में कोई ख़ास नहीं मिलती। हाँ, एक एक खुदा हाफिज़ का एक वो होता था कि वो एक दुआ पढ़ के अपनी बेटियों को रुखसत कर देते थे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन कोई एक अलग चीज़ नहीं थी और वो दोनों मियाँ बीवी को मिलने से नहीं रोकती वो चीज़, लेकिन निकाह। अच्छा, इसी तरह खाने पीने में है, आप किसी मुल्क में रहते हो, आप ईद मनाएंगे लेकिन आप खाना कोई फ़र्क भी खा सकते हैं। अच्छा, दीन आपको ये नहीं कहता कि आपने क्या खाना है। अगर आप बाली में बैठे हैं तो आप वो सौते एक उन इलाकों में चीज़ है जो बांस की उस पर लगा के तीलियों पे कबाब होते हैं, ठीक, हम सेवैयाँ बना लेंगे, तो कोई ना कोई मीठा हर कल्चर में ईद के हिसाब से होगा। तहाइफ जो है वो तमाम कल्चर्स में कॉमन होंगे फेस्टिवल्स पे। हलाल और हराम का फ़र्क तमाम दीन में होगा। तो दीन आपको सिर्फ ये कहेगा कि हलाल खाना है, वो किस तरह का है, वो बिरयानी है या वो किसी जगह का कोई सूप है, वो ये वो आपको डिफाइन नहीं करता, ये कल्चर डिफाइन करता है। टेस्ट जो है वो कल्चर डिफाइन करता है। इसमें एक आखिरी दिलचस्प बात, वो लोग हमारे माशरे में या किसी और माशरे में जो दीन पे पूरी तरह अमल नहीं करते, मसलन नमाज नहीं पढ़ते या रोज़ा नहीं रखते या रिश्वत ले लेते हैं या झूठ बोल लेते हैं या ख़ुद को कोई ऐसा पक्का मुसलमान नहीं कहते, वो भी निकाह के बगैर अपनी औलाद की अपनी शादी को मुकम्मल नहीं समझेंगे। वो अपने जनाजे को दफनाएंगे, उसके ऊपर कुल ख़त्म या कुरान खानी का एहतमाम करेंगे, और वो भी अक्सर 99% of the Muslims will not eat haram meat.